Good evening all of you, सभी बच्चों को गुड इवनिंग। और आज के सेशन जैसा कि आपने थंबनेल में देखा है, डेडिकेट होगा <clears throat> एक इन्फॉर्मेशन जो मुझे देनी है I.A के लिए, और दूसरा जो हाईकोर्ट के बच्चे ये जानना चाह रहे हैं कि सर आखिरकार दो दिन एग्जाम कैसे होगा और क्यों होगा। अगर किसी को लगता है कि नंबर ऑफ कैंडिडेट बहुत ज्यादा है इसलिए दो एक दो दिन एग्जाम हो रहा है, तो ये बिल्कुल गलत सोच रहे हैं आप। दो दिन एग्जाम होने का कारण ये बिल्कुल भी नहीं है जो आप सोच रहे हैं। दो दिन एग्जाम होने के पीछे जो एक्चुअल कारण है वो हम समझने की कोशिश करेंगे। एक वर्ड है जिसे हम कहते हैं सस्पिशियस, आपने सुना भी होगा मुझसे कई बार, ठीक है। एक शब्द है सस्पिशियस। सस्पिशियस का मतलब क्या है? संदेहमयी। आपको पता है लास्ट टाइम जब हाईकोर्ट का एग्जाम हुआ तो कुछ ऐसे सेंटर थे जहां से पेपर बाहर आने की बात हुई थी। इसका मतलब सस्पिशियस सेंटर, संदेहमयी। हाईकोर्ट ने क्या किया है कि जो भी संदेहमयी सेंटर जितने भी है, एक नहीं, वहां जहां से पेपर लीक हुआ सिर्फ वही नहीं, और भी जितने भी संदेहमयी सेंटर्स है उन सबको कर दिया है कैंसिल। इसका मतलब नंबर ऑफ सेंटर जो है वो कर दिए गए हैं बहुत कम, जो बिल्कुल फुल्ली जिन पर हाईकोर्ट को बहुत अच्छे से बिलीफ है, बहुत अच्छे से बिलीव है, उन्हीं सेंटर को उन्होंने क्या रखा है, कंटिन्यू रखा है। तो दो दिन एग्जाम होने के पीछे कारण क्या है, ये दो दिन कौन से होंगे, इसके लिए पीछे एक वीडियो आ रखा है जिसमें मैंने बता रखा है किस किस दिन एग्जाम होना है। तो ये दो दिन होने के पीछे कारण है वो बिलीव। दो दिन इसलिए करवाए जा रहे हैं ताकि अच्छे और ऑर्गेनाइज प्रॉपर जो सेंटर्स है उन पे एग्जाम कंडक्ट करवाया जाए, किसी तरह का लीक वाला प्रॉब्लम नहीं हो। इसका मतलब क्या है, आपके लिए अच्छी बात क्या है, हाई सिक्योरिटी के साथ, हाई सिक्योरिटी के साथ और ज्यादा वैलिड तरीके से एग्जाम कंडक्ट करवाने की कोशिश की जा रही है। तो ये एक रीजन था कि दो दिन एग्जाम कंडक्ट हो रहे हैं, क्योंकि बहुत सारे एक लंबी लिस्ट बनाई गई है जिन सेंटर से, जिन सेंटर पे इस बार एग्जाम नहीं होंगे। इवन मैं ऐसा भी, जहां तक मुझे इंफॉर्मेशन है, ऐसा भी है कि <coughs> कुछ डिस्ट्रिक्ट ऐसे हैं, मेरी लाइन को ध्यान से सुनिए, कुछ डिस्ट्रिक्ट ऐसे हैं जहां पर सेंटर बनेगा ही नहीं। कुछ डिस्ट्रिक्ट ऐसे हैं, मैं सेंटर वाली बात तो बोल ही रहा हूं, इवन मैं बोल रहा हूं कुछ डिस्ट्रिक्ट ऐसे हैं जहां पर सेंटर नहीं बनेगा, ठीक है। तो ये एक कारण रहा टू डे एग्जाम होने का। अब दूसरा, जो बच्चे बार-बार मुझसे I.A का प्रश्न पूछ रहे सर I.A की वैकेंसी कब आएगी, कितनी आएगी, भाई एक चीज तो कंफर्म हो चुकी है, क्लासिफिकेशन हो गया कंप्लीट। I.A वाले जो बच्चे पूछ रहे हैं मैं उनको बताना चाहूंगा, I.A का जो क्लासिफिकेशन है वो तो हो गया कंप्लीट। तो सर क्लासिफिकेशन के बाद क्या निष्कर्ष निकला? क्लासिफिकेशन के बाद निष्कर्ष निकला है सत्ताईस ता-, अ, तेईस तारीख को, तेईस तारीख को लेटर गया है, अ, डीओआईटीसी से आरएमएसएसबी बोर्ड के पास में, ठीक है। कितनी पोस्ट गई है सर? सत्ताईस सौ चौंतीस पोस्ट जो है वो आरएमएसएसबी बोर्ड के पास गई है, ठीक है। अ, जो लेटर है वो मैंने खुद ने देखा है, सत्ताईस सौ चौंतीस पोस्ट की जो रिक्रूटमेंट है वो कंडक्ट होनी है। तो जितना भी डीवाईटीसी के पास काम था, department of information technology and communication, उनके पास जितना भी काम था वो हो चुका है कंप्लीट। अब काम बचा है सिर्फ विज्ञप्ति निकालने का। तो विज्ञप्ति बहुत जल्दी आपके सामने होगी। पोस्ट कितनी होगी मैंने आपको बता दिया है, 2734 पोस्ट आएगी। जब आप रिक्रूटमेंट आए तब देख लीजिएगा उसमें कितनी पोस्ट आपको मिलेगी, 2734 पोस्ट आपको मिलेगी। तो I thought आपको दोनों इंफॉर्मेशन मिल गई है। ऐसे ही, ऐसे ही जेन्युइन और रियल इंफॉर्मेशन के लिए और सबसे पहले इंफॉर्मेशन के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आपको मिले वैलिड इंफॉर्मेशन सबसे पहले। Thanks a lot, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।